तो दोस्तों WWE में कुछ ही रेसलर्स ऐसे हैं जिनके finisher Move यूनिक और आइकॉनिक हैं, लेकिन यहाँ ज़्यादातर रेसलर्स के finisher Move ठीक ठाक से ही होते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप फाइव ऐसे रेसलर्स की जिनको अपना finisher Move चेंज करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। तो इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा, इसलिए इसे लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। Number five Braun Strowman. Strowman अपना मैच जीतने के लिए रनिंग पावर स्लैम का इस्तेमाल करते हैं, जो कि एक फिनिशर जैसा तो बिल्कुल नहीं लगता, बल्कि ये उनके एक नॉर्मल Move की तरह लगता है। लेकिन वे फिर भी सालों से इस Move को अपने finisher के तौर पर यूज करते चले आ रहे हैं। ब्रॉन स्ट्रोमैन WWE के एक पावर हाउस रेसलर हैं और उनका finisher Move डोमिनेटिंग और पावरफुल दिखना चाहिए, इस तरह का नहीं। Number four Damian Priest. Priest WWE के करंट वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन है, लेकिन उनका finisher move south of heaven काफ़ी सिंपल और बेकार है। और जब वो अपने मैच के दौरान इस finisher Move का यूज़ करके किसी बड़े सुपरस्टार को हराते हैं तो मैच की एंडिंग भी बिलीवेबल नहीं लगती, इसलिए WWE को उनके इस बेकार finisher Move को चेंज कर देना चाहिए। Number three LA Knight. LA Knight एक काफ़ी टैलेंटेड और WWE के राइजिंग superstars में से एक हैं, लेकिन अगर हम बात करें उनके finisher Move BFT की, जो कि काफ़ी वीक लगता है और असल में ये एक सस्ते आरकेओ की तरह लगता है, इसलिए WWE को उनके इस finisher Move को जल्द से जल्द चेंज कर देना चाहिए। Number two Kevin Owens. Kevin Owens अपना मैच जीतने के लिए स्टनर का इस्तेमाल करते हैं, जो कि एक टाइम पे काफ़ी पॉपुलर और स्टीव ऑस्टन का finisher Move हुआ करता था, लेकिन ये Move केविन ओवेंस के कैरेक्टर पे बिल्कुल भी सूट नहीं करता और इससे ज़्यादा बेटर सूट तो उन पे उनका पुराना finisher move popup power bomb किया करता था। इसलिए मेरे हिसाब से तो केविन ओवेंस को इस Move को छोड़कर दोबारा अपने पावर बॉम्ब को ही अपना finisher Move बना लेना चाहिए। Number one Chad Gable. Gable अपना मैच जीतने के लिए एंगल लॉक का इस्तेमाल तो करते ही हैं, लेकिन इसके अलावा उनका दूसरा एक और finisher Move है, जो कि है सिर्फ एक जर्मन सुप्लेक्स, जिसे वे काफी पावरफुल और डोमिनेटिंग तरीके से लगाते हैं, लेकिन फिर भी ये इस लायक नहीं है कि इसे एक finisher Move बना लिया जाए। इसलिए WWE को उनके इस finisher Move को चेंज करके उन्हें कोई नया Move देना चाहिए। तो दोस्तों ये वीडियो बस यहीं तक थी। वीडियो आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।